अचानक ghabrahat होना, सीने में dhadkan होना, तेज एकदम dhadkan चालू होना, तो क्या करें, इसके बारे में आज बातचीत करता हूं। क्या है कि काफ़ी लोगों को दिन में या कभी कभी रात में नींद में ऐसे एकदम तेज dhadkan शुरू हो जाती है, बहुत डिस्टर्ब हो जाते हो, ghabrahat हो जाती है, पता नहीं क्या हो रहा है, तो एकदम ऐसा उनको डर लगेगा, ghabrahat होंगी, बेचैनी होंगी, इधर से उधर जाएंगे, या फिर कुछ लोग बैठेंगे और एकदम धक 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 चालू हो जाएगा। तो फिर इस में क्या करना चाहिए? देखिए, पहले एक तो ये देखो कि जब आपको तेज dhadkan हो रही है हार्ट की, तो ये कितने दिन से है और क्या ये हार्ट की बीमारी है क्या। तो आपको कार्डियोग्राम निकालना पड़ेगा, फिजिशियन से कंसल्ट करना पड़ेगा, और उन्होंने बोला कि नहीं सब कुछ नॉर्मल है, तो फिर ये साइकोलॉजिकल dhadkan है, पाल्पिटेशन या एंग्जाइटी है, एंग्जाइटी की वजह से ऐसा हो रहा है ये पाल्पिटेशन। तो ऐसा क्यों होता है कि हमारे दिमाग में बहुत स्ट्रेस आता है, तनाव आता है, विचार आते हैं, और वो विचार सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, जो हमारी एक सिस्टम है नर्वस सिस्टम, वो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम से बहुत वो एक्साइट हो जाती है। वो सिस्टम एक्साइट हो गई कि वो हार्ट के तरफ जो इम्पल्सेस जा रहे वो बहुत ज़्यादा प्रमाण में जाते रहते हैं और एकदम दिल की dhadkan तेज हो जाएंगे, धड़ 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 शुरू हो जाएगा। और वैसे सिंपैथेटिक ओवर एक्टिव हो जाएंगे तो हाथ कांपेंगे, बेचैनी होंगी, ghabrahat होंगी, पसीना आ सकता है, और फिर कुछ देर तक रहेगा। आपको ये देखना है कि ये क्या 12 ही महीने 24 घंटे चालू है कंटिन्यूसली कि बीच बीच में आता है। कंटिन्यूसली चालू है, कंटिन्यूसली सुबह से रात तक नींद में भी चालू है, नींद में ghabrahat हो रही है, आपको पता नहीं क्या हो रहा है, तो फिर आपको और इन्वेस्टिगेट करना पड़ेगा कि क्या थायराइड की बीमारी है, किडनी की बीमारी है, लीवर की बीमारी है, और कुछ बीमारी है क्या। वो नहीं है और पूरी जांच पड़ताल कर लिया तो फिर हमको ये देखना है कि क्या ये dhadkan बीच बीच में आती है। तो हाँ, बीच बीच में आती है कभी कभी। तो कब आती है ये? तो भाई कोई ऐसे विचार आ गए, तनाव के विचार आ गए कि मेरा लॉस हो गया है या लॉस हो जाएगा, या मेरा ब्रेकअप हुआ है या ब्रेकअप हो जाएगा, फाइनेंशियल लॉस है, पैसा गुम गया, या रिलेशनशिप में तकलीफ हो गई, या घर में किसके साथ में अपने रिश्तेदार जो है उनके साथ में कोई झंझट झगड़ा हो गया, या कोई कुछ कर देगा, कोई मार देगा, कोई अपने खिलाफ है क्या, कोई किसी ने कुछ बोला है अपने कुछ उसको जवाब देना है, ऐसा कोई भी विचार आते हैं कि जो विचार फ्यूचर के बारे में है तो हमको ये dhadkan आ जाती है। जब पास्ट के बारे में विचार आते हैं मैंने ऐसा करना चाहिए था, वैसा करना चाहिए था, ऐसा क्यों हुआ वैसा क्यों, तो depression आता है, नर्वसनेस आता है। और फ्यूचर में कुछ तो भी होने वाला है because of the past, तभी dhadkan आ जाएगी। dhadkan या एंग्जाइटी या ghabrahat मेनली फ्यूचर के मुताबिक वो आ जाती है। तो वो हमको वो देखना है कि भाई कौन से थॉट्स ऐसे हैं। और फिर ऐसा हो गया तो जस्ट आपको करना क्या चाहिए, जस्ट रिलैक्स बैठो, रिलैक्स बैठो, सोचो लॉजिकली रैशनली क्या होगा, इतनी ghabrahat क्यों मुझे आ रही है, क्या होगा, कितना नुकसान हो सकता है, क्या प्रॉब्लम आ सकता है, लिखो। और ऐसे प्रॉब्लम आ गए तो मैं क्या कर सकता हूं और मैंने क्या करना चाहिए, इसके बारे में भी सोचो। वैसे रिलैक्स बैठो, शांत बैठो, पूरा बदन रिलैक्स करो और सेल्फ hypnosis करो। सेल्फ hypnosis करना है, प्रक्रिया hypnosis की मेरे कई वीडियोस में मैंने दी हुई है, वो प्रक्रिया करना है। शांत मन रखना है, लंबी लंबी सांस लेना है, छोड़ना है, लंबी लंबी सांस लो, आराम से छोड़ो, और अपन एकदम कॉन्फिडेंट है, कॉन्फिडेंटली वो चीज़ का सामना कर रहे हैं, कॉन्फिडेंटली उसको फेस कर रहे हैं, ऐसी कल्पना करनी है। और जब आप ऐसी कॉन्फिडेंटली कल्पना करेंगे, पॉजिटिव सजेशंस देंगे कि नहीं मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है, मैं वो चीज़ का सामना कर रहा हूँ, मेरा हार्ट जो है वो स्वस्थ है, मेरी बॉडी स्वस्थ है, मैं एकदम कॉन्फिडेंट एंड रिलैक्स हूँ, ऐसे अफर्मेशंस खुद को देना जितने बार दे सकते हैं। जिस समय हो गई धड़कन उस समय तो पहले ही कर लेना है, तो धीरे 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 फायदा हो जाएगा। तो इन शॉर्ट क्या है कि नंबर एक, पहला इलाज, वर्स्ट कम वर्स्ट क्या हो सकता है, बुरे से बुरा क्या हो सकता है, नंबर एक। और नंबर दो, रिलैक्सेशन एक्सरसाइज और उसके साथ साथ hypnosis, रिलैक्सेशन, ये करेंगे तो डेफिनेटली आपको फायदा होगा। Thank you very much.